हेलो फ्रेंद्स वर्कम बैक टो मैं चैनल तो आज बहुत दिनों के बाद फिर से मैं नई वीडियो लेके आ गए हूँ और आज मैं आप लोग को ब्लाउज में फ्रिल डिजाइन बनाना सिखाऊंगी वह बहुत इजी ट्रिक के साथ तो प्लीज वीडियो को पूरा जरूर द साथ है पांच इंच लिया मैंने 耶orf Academy करने झिम्स लुक्राइज वाला है इसक नेक बहुत नौर्मल है जैसे नौर्म्ड यूनइक होने वाला है वस इसमें यूनिक पार्ट है special पार्ट है इसकी फ्रिल तो देखिए बस जैसे हम लोग नॉर्मल ब्लाउस के लिए ड्रॉ करते हैं वैसे मैंने इसमें किया है और उपर जो है इसकी चौराई मैंने 2 इंच ली है और इसका डीप 9 इंच है और देखिए बस हमें मैंने एक राउंड शेप देना है नीचे मैंने इसकी चौराई सवा दो इंच ली है आप चाहे तो और हाइंच भी ले सकते हैं तो देखिए मैंने इस तरह का एक शेप दे दिया है और इसको कट कर लेंगे फ्रेंड आपको पता है कि जब भी हम लोग बैक ओपन ब्लाउस बनाते हैं तो सामने की तरफ हाप इंच रखना पड़ता है इससे जो है फिनिशिंग बहुत अच्छे आती है तो देखिए मैंन इसका में फैबरिक भी कट कर लेंगे फ्रेंड इससे पहले भी मैंने बहुत सारे ब्लाउस डिजाइन की वीडियो अप्लोड की है किस तरह डिजाइनर ब्लाउस बनाना है बोटनेक ब्लाउस तो अगर आप लोगों ने वह वीडियो नहीं देखा है तो अभी आई पेटन क्लिक करके देख सकते हैं तो चली फ्रेंड की स्टीचिंग दिखाती हूं तो सबसे पहले दोनों पार्ट को में अलग-अलग कर लेना है और जो है इसके अस्तर के उपे हमें इसका में फैबरिक रखकर इसके चारों तरफ को जो है स्टीच लगा लेना है ताकि यह पूरी और फ्रेंड्स इतने दिनों से मेरी वीडियो रेगुलर नहीं आ पारी थी लेकिन अब रोज सारे पाज बज़े मैं रोज कुछ नया लेकर आऊंगी तो प्लीज चैनल को सब्सकाइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और रोज सारे पाज बज़े कुछ नया दिखने के ल लगानी होती है तो देखिए मैं इसको उल्टे की तरफ बैठा कर सीधे की तरफ फोल्ड कर लुगई देखिए कुछ इस तरह से हमें इस पर डबल स्टिच लगा लेना है ताकि पूरी तरह से सेट रहे अब जो एक्स्टा हमारा कप्ड़ा है। उसको हम लोग कुट कर लेंगे और इंधम एक्वल कर लेंगे इसके बाद जो फ्रेंट्स का मेंड पार्ट है इसकी फ्रिल उसको हम लोग बनाएंगे तो देखिए मैने मेंड फैबरिक ले लिया है अब हम लोग इसमें जो है तीन इन चौड़ा रखेंगे देखिए आप चाहे तो इससे थोड़ा बड़ा भी रख सकते हैं लेकिन ये साइज इंदम पर्फेक्स साइज होने वाला है तो देखिए मैंने तीन इन चौड़ा ले लिया है कपड़ा और इसका जो लेंथ है वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं जितने भी आपको जो है गैप में फ्रिल बनानी हो अगर आप साधा क्लोस क्लोस बनाना चाहते हैं तो आप उसे अकॉर्डिंग कपड़ा ले सकते हैं देखिए मैंने लेंथ का यहां पर कोई मेजरमेंट नहीं बताया है इस बाद इस कपड़े को हमें डबल फोल कर लेना है आप चाहे तो पूरा एकदम लंबा स्लाइक कर सकते हैं और नहीं तो बस इस तरह की छोटी छोटी फ्रिल बना सकते हैं देखिए मैं इसको बना ले रही हूं बिना स्टिच किया साइड में और चोटी छोटी फ्रिल बना रही हूं देखिए और आपको में इसमें ध्यान रखना पड़ेगा कि जो भी फ्रिल होस की गैप हमेशा इक्वल रहे देखिए कुछ इस तरह से इससे ही यह सुंदर लेगा कहीं भी जादा यह कम गैप नहीं होना चाहिए देखिए पूरे कपड़े में च्छोड़ी फ्रिल बनाते जाना है जितना भी आपको लंबा ले रहे हैं आप कपड़ा जितना भी आप चाहते हैं फ्रिल देना उतना ही कपड़ा अप लीजिए गा तो फ्रेंड देखिए मैं इससे तरह से पूरे कपड़े में करती जाओंगी और इतने दिनों में आप लोगोंने मेरी वीडियो को कितना जाता मिस किया प्लीज मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा और अब से जो है मेरी वीडियो रेगूलर आएगी थिक सारे पाज बजे तो प्लीज चैनल पे बने देएगा और सारे पाज बजे वीडियो देखना मत भूलिएगा तो देखिए मैं इससे तरह से पूरे एंट तक करती जाओंगी तेखिए मैंने पुड़ा फ्रिल बना लिया है अब इसको हम अपने ब्लाउस के नेक पे सेट करेंगे तो यह फ्रिल बनाने के बाद किसी भी नेक पे इसको इजिली सेट कर सकते हैं तो यह हमारा यूनेक है सिंपल सा तो बस हम इसके जो है इस तर और यह देख के बहुत जादा हार्ड लगता है लेकिन जो प्रोसेस मैंने आज बताया है आप लोग गर इससे करते हैं तो यह बहुत आसान हो जाएगा और साथ ही फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आएगी तो देखिए जितना भी हमारा नेक है में उतना तक रखना है इस ऐसके बाद इकस्टा पार्ट को कर लेना है इस बाद इसमें अच्छी फिनिशिंग देने के लिए अब इससे नेक पर पट्ती लगानी है तो इसके लिए मैंने इसका में फैबरिक ही लिया है और इसको तीच्छा पट्ती में कट किया है तो इसक के पहले बताया कि तो देखिए इस तरह से हाफ इंच का सलाय लगाते जाएंगे क्योंकि हम लोग इससे एक पाइपिंग देंगे चौड़ा पाइपिंग जो होता है इससे पहले मैंने अपटे वीडियो में चौड़ा पाइपिंग और एकदम पतला पाइपिंग दोनों ही बताया है तो अगर आप लोगों ने वह वाली वीडियो भी नहीं देखिए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके वह सारी वीडियो जाकर देख सकते हैं तो इससे उतने अची फिनिशिंग नहीं आ रही है इसलिए मैंने थोड़ा से यहां पर देखिए इसको हम दो थोड़ा से निकाल सकते हैं कुछ इस तरह से और इसको जो है सामने की तरफ हमें इसको फोल्ड करना है देखिए मैं इस तरह से फोल्ड कर दी हूँ डबल फोल्ड और एकदम इसके साइड साइड में हमें स्लाइ लगाते जाना है जिससे जो हमें इसके नेक पे कोई भी हें स्लाइ करने की आप चाहे तो सेम पट्टी यूज ना करके कोई और भी कर सकते हैं ताकि और भी ज़्यादा सुन्दर लगे और ये पाइपिंग का काम भी करता है देखिए कुछ इस तरह से तो देखिए मैंने पूरे नेक पे पाइपिंग को सेट कर लिया है और ये कितना सुन्दर लग रहा है अब देख सकते हैं अब हम इसके नीचे जो है कमर पट्टी आट करेंगे तो कमर पट्टी के लिए मैंने लाइलिन ले लिया है और एक दिम नीचे की तरफ हाप इंच का है इस लाइल लगाते जाएंगे इसके बाद देखिए इसके मीडल में हम लोग प्लीट बनाएंगे जैसे कि ब्लाउस के बैक में दो प्लीट बनाना बहुत ज़ोड़ी होता है और इसके बाद एक चाप स्लाइ लगा लेंगे और बाद में हम इस पट्टी को जो है अंदर की तरफ फोल करके हेम स्लाइ कर लेंगे ताकि इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आए अब देखिए मैं इसका दूसा पार्ट भी मैंने रेडी कर लिया है और कितना सुन्दर लग रहा है इसकी फिनिशिंग देखिए फ्रेंड्स वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं कल ठीक सारे पाज बज़े